जय माता दी दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं शनि देव के राशि परिवर्तन का। तुला राशि के जातकों पर कैसा रहेगा प्रभाव। जी हाँ, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि 24 जनवरी 2020 को शनिदेव धनु राशि को छोड़कर मकर राशि में प्रवेश कर जाएंगे और मकर राशि में प्रवेश के साथ साथ तुला राशि के जातकों को शनि की ढैया भी प्रारंभ हो जाएगी। किंतु मैं आपको बता दूं, शनि की ढैया प्रारंभ होने के पश्चात तुला राशि वालों के लिए 2020 से 2025 का साल बड़ा ही गजब रहने वाला है। जी हाँ, तुला राशि के जातकों को इन पाँच सालों में शनिदेव से अवश्य होकर रहेगा प्यार। जहां एक तरफ शनि की साढ़े साती या ढैया का नाम सुनते ही लोगों के मन में भय उत्पन्न हो जाता है और वहीं दूसरी तरफ तुला राशि के जातकों के जीवन में जैसे ही शनि की ढैया प्रारंभ होगी, ये लोग हो जाएंगे मालामाल। जी हाँ, 2020 से 2025 के समय में तुला राशि के जातक जो भी चाहे कि वो मिलेगा। 24 जनवरी से तुला राशि व तुला लग्न के जातकों के चतुर्थ भाव में शनिदेव गोचर करने जा रहे हैं और शनिदेव का यह गोचर पंच महापुरुषों में से एक महापुरुष का निर्माण करता है, जिसे हम ससा महापुरुष योग के नाम से जानते हैं। तो चलिए जानते हैं शनिदेव के इस गोचर के पश्चात तुला राशि और तुला लगन के जातकों को क्या-क्या देखने को मिलेंगे लाभ। तो मैं आपको बता दूं, यदि आप काफी समय से भूमि, वाहन या भवन खरीदने की सोच रहे थे तो दोस्तों आ गया है वो समय जब शनिदेव स्वयं आकर आपको देंगे भौतिक सुखों का वरदान। जी हाँ, या तो फिर इसे ऐसा मान लीजिए, तुला राशि के जातकों के लिए 2020 से 2025 तक समस्त प्रकार के भौतिक सुखों से परिपूर्ण रहेगा। भौतिक सुखों से परिपूर्ण रहने के साथ साथ ही माता का स्वास्थ्य पुष्ट रहेगा और माता के साथ संबंधों में देखने को मिलेगी मधुरता। इन पाँच सालों के अंदर तुला राशि और तुला लगन के जातकों को आकस्मिक धन लाभ देखने को मिलेंगे। पेट से संबंधित समस्याओं से निजात मिलेगी और मेमोरी बड़ी शार्प रहेगी। संतान पक्षीय शुभ समाचार भी आपको सुनने को मिल सकते हैं। तुला राशि और तुला लग्न के विद्यार्थियों के लिए ये पाँच वर्ष बड़े ही सिद्ध साबित होंगे। जी हाँ, यदि आप कंपटीशन इत्यादि की तैयारी कर रहे हैं तो एकाग्र होकर अपनी विद्या पर ध्यान दें। इस समय शत प्रतिशत देखने को मिलेंगे आपको पक्षकारी परिणाम। 24 जनवरी के पश्चात तुला राशि के वे लोग जो स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं का कर रहे थे सामना, उन्हें मिलने जा रही है निजात, कर्ज से मुक्ति होगी और कोर्ट कचहरी का कोई मुकदमा चल रहा था तो उसमें भी देखने को मिलेंगे पक्षकारी परिणाम। इन पाँच वर्षों में शनिदेव आपके साथ शत्रुहंता बनकर खड़े हुए दिखाई देंगे। दोस्तों मैं आपको बता दूं, 24 जनवरी 2020 यहां से तुला राशि के वे व्यक्ति जो स्वयं का व्यवसाय करते हैं, उन्हें इन पाँच वर्षों में बड़ा ही गजब का लाभ होने वाला है। साथ ही नौकरी पेशा जातकों को पदोन्नति प्राप्त होगी। तुला राशि के वह व्यक्ति जो जॉब की कर रहे थे तलाश, उन्हें भी देखने को मिलेंगे पक्षकारी परिणाम। इस समय तुला राशि के जातकों को पैतृक संपत्ति भी प्राप्त हो सकती है। 24 जुलाई 2020 के पश्चात तुला राशि के जातकों का व्यक्तित्व ज्ञान स्वरूप में निखर कर सामने आएगा। जी हाँ, या फिर इसे ऐसा कहा जा सकता है, आपके द्वारा लिए गए निर्णय आपके लिए शत प्रतिशत कारगर सिद्ध होंगे। इन पाँच सालों में आप स्वयं के विवेक और ज्ञान के चलते अपने जीवन को अग्रसर करेंगे। यदि आपकी कुंडली में शनिदेव का प्लेसमेंट अच्छा है तो शत प्रतिशत बताया गया फलादेश आपके ऊपर सिद्ध साबित होगा। किंतु यदि आपकी कुंडली में शनिदेव अस्त होकर बैठे हैं तो बताए गए फलादेश में आपको उतार चढ़ाव देखने को मिल सकते हैं। इसी के साथ ही दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए, अपने दोस्तों रिश्तेदारों के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नया नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों।